24,000 आए थे उसके पिछले गंटे 24 गंटे में साड़े 19,000 आए थे तो अभी करूना के केसेज बढ़ने की गती चालू है काफी तेजी से बढ़ रहे हैं ज्यादा चिंता की बात ये है कि पिछले 24 गंटे में पॉजिटिविटी रेट बढ़के लगबग 30% हो गया है जबकि ये उसके पिछले 24 गंटे में केवल 24 परसेंट था 24 परसेंट से बढ़के 30% पॉजिटिविटी रेट हो गया बहुत ज्यादा तेजी से केसे बढ़ रहे हैं अभी पूरे दिल्ली का अगर जायजा लिया जाए तो जो कोरोना के लिए बेड रिजर्व हैं वो बेड काफी तेजी से खतम होते जा रहे हैं पेशन्ट्स बहुत बहुत तेजी से मरीज जो है वो असपतालों में जा रहे हैं Iciu bedz के खासकर काफकी कमी हो गई है लगबग सारे दिल्ली के आईसिघ बेड्स मिला के सौ से भी कम Iciu beds पूरे दिल्ली में बचेंगे आउक्सिजिन कीभी काफि कमी है रात को एक छाउस्पिटल ने हमें बताया कि जिसकी वगेसे त्रासदी होते होते बची यह हम लगातार केंद्र सरकार के संपर्क में भी हैं उनसे भी मदद मांग रहे हैं उनसे मदद मिल रही है जो जो मदद अभी तक हमें उनसे मिली है उसके लिए हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और कल मेरी शाम को डॉक्टर हर्शवर्दन से भी बात हुई थी उनको भी मैंने बताया कि हमें हमें बेड्स की और ऑक्सीजन की बहुत जादा जरूरत है आज सुगह श्री अमिच्छा जी से भी मेरी बात हुई फोन के उपर उनको भी मैंने बताया कि बेड्स की बहुत पतालों के मिलाके 10,000 के करीब बैड हैं, अभी उसमें से 18,000 बैड जो हैं वो रिजर्व किये गए हैं करोना के लिए, हमारी केंद्र सरकार से निवेदन हैं कि कम से कम 10,000 में से 7,000 बैड इतनी गंभीर परिस्थिती, पल-पल परिस्थिती खराब हो रही है तो कम से कम 10,000 में से 7,000 बैड करोना के लिए रिजर्व किये जाएं और ऑक्सीजन की तुरंथ हमको सप्लाई की जाए, दिली सरकार की तरफ से हम 6,000 अगले 2-3 दिन के अंदर मैं उमीद करता हूं कि 6,000 से ज्यादा बैड हम ऑक्सीजन बैड हम तयार कर लेंगे और जैसा मैंने बताया, ICU बै तुर हम समयरी के लिए बैड करने और म שמע नरी जीयाद की तो हम कई सारी अस्पतालों के लिखने हैं कि अदर हाई फिल ओक्सीजन की जरूत को थिली सीम गा बैड अधिकिन डेके जाए से होड़े कर भाट पहन हो दिनों में पिसमत, बैड प्रफिलीड हमके के लिए गड़ उसको दुबारा चालू कर रहे हैं, कई स्कूलों के अंदर भी बेड्स लगाया जा रहे हैं और उनको हॉस्पिटल के साथ अटैच किया जा रहा है, जो कर्फियू लगाया गया है उसका लोग काफी सहयोग कर रहे हैं, मैं पूरे दिली की जनता का तहे दिल से शुक्रियाद करना चाहता हूं, जिस तरह से करोना की महमारी में जनता एक साथ मिलके, पूरी दिली एक साथ मिलके इसका सामना कर रहे हैं, कई संस्थानों से भी बहुत मदद आ रही है, कई सारी एंजियोज जो हैं वो बहुत मदद कर रही है, कई सारे प्राइवेट डॉक्टर्स अपन करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि हम सब लोग में तो